नमस्कार दोस्तों, मैं उमेश आप सभी का अपना यूट्यूब चैनल में फिर से बहुत बहुत स्वागत करते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप जहां भी होंगे बहुत ही अच्छे होंगे। अभी जो है बिहार सरकार की तरफ से अपडेट निकल के आई हुई है कि जो भी बच्चे एक से लेकर आठवीं क्लास में पढ़ते हैं, चाहे वो सरकारी स्कूल में पढ़ते हैं या फिर जो सरकारी मान्यता प्राप्त स्कूल होते हैं उससे पढ़ते हैं, तो उनको जो है जो भी उनका मतलब माध्य भोजन के तहत उनको स्कूल में खाना खिलाया जाता है वो राशन उनको दिया जाएगा और साथ ही साथ खाना पकाने का जो पैसा होता है वो पैसा भी उनको दिया जाएगा। एक्चुअली आपको हम बता दें कि आप सभी को पता ही है कि जो भी सरकारी स्कूल होते हैं उसमें बच्चे को खाना खिलाया जाता है दोपहर के समय में, जैसे खिचड़ी हो गया, दाल चावल हो गया, मतलब जो भी खिलाया जाता है। तो लॉकडाउन के चलते स्कूल बंद थे, तो लॉकडाउन के चलते स्कूल बंद होने के कारण उनका जो भी राशन है, पैसा, खाना पकाने वाला जो पैसा है वो सरकार के पास है। तो ऐसे में सरकार ये कह रही है कि जितने भी दिन स्कूल बंद थे उसका जो भी राशन है या फिर खाना पकाने का जो पैसा है, जो भी बच्चे हैं उनके अकाउंट में या फिर उनको राशन भी दिया जाएगा, मतलब कि अकाउंट में पैसे भेजे जाएंगे और यहाँ पे राशन भी दिया जाएगा। तो आखिर पैसे कौन से अकाउंट में भेजे जाएंगे, किस तरह से राशन दिए जाएंगे, किनको कितना राशन कितना पैसा मिलेगा, आज की इस वीडियो में आपको हम क्लियर करके बताने वाले हैं। तो प्लीज़ अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को फटाफट लाइक कर लीजिएगा, क्योंकि आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो वीडियो को रेगुलर देखते हैं लेकिन लाइक नहीं करते हैं, तो प्लीज़ लाइक कर लीजिए। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि आखिर मध्याह्न भोजन होता क्या है। आप सभी को पता ही है कि जो भी सरकारी स्कूल होते हैं उसमें जो है बच्चे को खाना खिलाया जाता है और ये जो है मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी की तरफ से बहुत पहले लगाया गया था, चूँकि जो भी बच्चे हैं जो थोड़ा सा गरीब बच्चे होते हैं उनको जो है थोड़ा बहुत सहारा मिले और बारह बजे वो जो है घर मतलब खाना खाने के लिए घर घर पे ना भागे। तो ऐसे में आप सभी को पता ही होता है कि जो भी सरकारी स्कूल होता है वहाँ पे दोपहर में खाना खिलाया जाता है। तो स्कूल बंद होने के चलते जो भी राशन है, खाना पकाने का जो पैसा है वो गवर्नमेंट यहाँ पे देने को कह रही है। अब यहाँ पे सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि किनको कितना पैसा और कितना राशन मिलेगा। यहाँ पे हम दो भाग में पहले बांट लेते हैं, उसके बाद आपको समझाने में बहुत ही ज़्यादा मतलब आसानी होगा। यहाँ पे सबसे जो पहला भाग है, एक से लेकर पाँचवीं तक के जो भी बच्चे हैं उनका भाग पहला में हम रखते हैं और छठी से लेकर आठवीं तक के जो भी बच्चे हैं उनको हम भाग दूसरा में रख रहे हैं, ठीक है। तो एक से लेकर पाँचवीं तक के जो भी बच्चे हैं उनको कितना राशन और कितना पैसा मिलेगा सबसे पहले आपको हम बता देते हैं। यहाँ पे गवर्नमेंट ये कहती है कि जो भी एक से लेकर पाँचवीं तक के बच्चे होते हैं उनको प्रतिदिन एक बच्चे पे सौ ग्राम जो है राशन और यहाँ पे चार रुपये संतानवे पैसे खाना पकाने के लिए खर्चा होता है। ऐसे में सरकार ये दावा कर रही है कि लगभग चौंतीस दिन का पैसा इनको और राशन देना पड़ेगा, ठीक है। तो ऐसे में चौंतीस दिन का जो आपका राशन हो रहा है वो तीन किलो चार सौ ग्राम हो रहा है प्रति स्टूडेंट, और जो पैसे की हम बात करें तो एक सौ उनहत्तर रुपया हो रहा है। तो अगर आपके भी घर में कोई एक से लेकर पाँचवीं में लड़का या फिर लड़की पढ़ती है तो उसका जो चावल होगा मतलब राशन होगा तीन किलो चार सौ ग्राम और पैसे होंगे एक सौ उनहत्तर रुपये। अब यहाँ पे हम भाग दूसरे की बात कर लेते हैं, जैसे कि मैंने आपको भाग वन भाग टू करके दिखाया। तो भाग दो में आते हैं छः से लेकर आठवीं तक के बच्चे। तो आपके घर में कोई छः से लेकर आठवीं तक के बच्चे स्कूल में पढ़ते हैं तो उनको कितना राशन और कितना पैसा मिलेगा आपको हम समझा देते हैं। सरकार ये दावा करती है कि डेढ़ सौ ग्राम प्रति बच्चे को मतलब राशन दिया जाता है और खाना पकाने के लिए सात रुपये पैंतालीस पैसे दिए जाते हैं। इस हिसाब से आप चौंतीस दिन का मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे पाँच किलो एक सौ ग्राम यहाँ पे चावल हो रहा है और दो सौ तिरपन रुपये यहाँ पे मतलब चौंतीस दिन का हो रहा है। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि आखिर राशन और पैसे कैसे मिलेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पैसे के रिगार्डिंग। पैसे के रिगार्डिंग हम बात करें तो यहाँ पे साफ साफ क्लियर करके बता दिया गया है कि जो भी स्टूडेंट है अगर उनका अकाउंट स्कूल में लिंक है या फिर उनके पेरेंट का अकाउंट मतलब लिंक है, जैसे कि माता पिता के अकाउंट लिंक है, तो जिनका भी अकाउंट लिंक है उस अकाउंट में पैसे सेंड किए जाएंगे। ऐसे में छात्र का अगर अकाउंट नंबर दिया गया है तो उसके अकाउंट में जाएगा, नहीं तो उनके माता पिता के अकाउंट नंबर दिया गया है तो उसमें पैसे यहाँ पे सेंड किए जाएंगे। तो पैसे के रिगार्डिंग क्लियर हो गया कि पैसे जो है किस तरह से मिलेंगे। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि जो राशन है वो कैसे मिलेंगे। तो राशन के रिगार्डिंग कहा गया है कि जो भी स्कूल होता है स्कूल के माध्यम से ही यहाँ पे राशन दिया जाएगा। साथ ही साथ राशन लाते समय जो भी स्टूडेंट जाएंगे राशन लाने के लिए उनको जो है झोला लेकर जाना पड़ेगा, क्योंकि गवर्नमेंट ने अभी यहाँ पे लिख दिया है कि झोला लेकर जाइएगा तभी जो है आपको यहाँ पे राशन दिया जाएगा, नहीं तो उधर से लाने में आपको दिक्कत होगा। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि आखिर कब से मिलेंगे। तो मिलेंगे तो आपको स्कूल से एक सूचना मिल जाएगा कि आकर राशन ले जाइए, पैसे तो आपके अकाउंट में आ जाएंगे। हालांकि इसके लिए अभी कोई अपडेट जारी नहीं हुआ है। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए। आपके मन में कोई डाउट है तो नीचे आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप जहां भी हैं सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।